हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज मैं बनाने जा रही हूँ अदरक, मिर्च और नींबू का achar. तो आओ चलते हैं और बनाते हैं यह achar. achar के लिए मैंने 250 ग्राम हरी मिर्च 250 ग्राम अदरक लिया है तथा 250 ग्राम नींबू लिए हैं। नींबू मैं साफ साफ रखूँगी और जो ख़राब या कटा फटा नींबू है वो इन सब नींबुओं में से निकाल दूँगी क्योंकि वो achar को ख़राब कर सकता है। मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल कढ़ाई में ले लिया है और गर्म करने के लिए रख दिया है। अदरक को कद्दूकस कर लिया हुआ हरी मिर्च और नींबू के भी मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं। सरसों के तेल में धुआँ छोड़ दिया है। अब इसमें अदरक, मिर्च और नींबू तीनों के जो मैंने छोटे छोटे टुकड़े किए हैं, ये सब डाल रही हूँ। दोस्तों, मैं यह तीनों चीज़ें इकट्ठी ही एक बारी में ही कढ़ाई में डाल रही हूँ। ये achar सर्दियों में बहुत अच्छा और फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि अदरक गर्म होता है और सर्दियों में अदरक खाने के बहुत से फ़ायदे हैं, हमें गर्माहट रहती है। खटाई के लिए मैंने इसमें नींबू बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है, बड़ा नहीं रखा है मैंने नींबू, बहुत छोटे छोटे टुकड़े किए हैं। मैं इस तरह का achar मैं भी पहली बारी बना रही हूँ, आप भी बना के देखना। अब इसमें मैं दो बड़े चम्मच हल्दी डाल डाल रही हूँ। हल्दी स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि कुछ लोग जो है achar में हल्दी पसंद नहीं करते, तो अगर आपको पसंद है तो डालना, अगर नहीं पसंद है तो मत डालिएगा। मसालों में मैंने इसमें डेढ़ चम्मच अजवाइन, डेढ़ चम्मच मीठी सौंफ और डेढ़ चम्मच मेथी बराबर मात्रा में भूनकर पीसकर लिए हैं। इसमें डेढ़ चम्मच मैं देगी मिर्च रंग के लिए डाल रही हूँ, क्योंकि दोस्तों देगी मिर्च का जो रंग है वो बहुत अच्छा आता है achar में। दो बड़े चम्मच नमक डाल रही हूँ, या आप स्वादानुसार नमक डाल सकते हैं। इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद तेज आंच पर इसको जो है तीन चार मिनट के लिए पकाना है।
achar में खट्टा मीठा टेस्ट देने के लिए मैं एक छोटी कटोरी शक्कर भी डालूँगी, या आप शक्कर, अगर आपको ज़्यादा खट्टा मीठा चाहिए तो शक्कर की मात्रा आप बढ़ा भी सकते हैं। स्वाद आपने खुद देखना है कि अपना कितना खट्टा मीठा रखना है, उसी हिसाब से आपको इसमें शक्कर डालना है। अब achar को अच्छे से मिक्स करना है, वो तेज आंच पर पकाना है। इसमें एक चम्मच मैं काला नमक भी डाल रही हूँ। नींबू के achar में जो है काले नमक का बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसमें थोड़ी सी काली मिर्च भी डाल रही हूँ मैं। अब इन सब मसालों को इकट्ठा मिलाकर दो तीन मिनट के लिए तेज़ आंच पर पकाना है। दोस्तों, यह achar जो है आ, सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है और एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। achar काफ़ी हद तक आ, पक चुका है, आपने पकाना नहीं है, दो तीन मिनट तक इसको जो है गैस पे पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। जब achar ठंडा हो जाए तो उसे सूखे कांच के मर्तबान में रखना है। दोस्तों, यह achar आपके सालों साल ख़राब नहीं होगा, ये मैं गारंटी देती हूँ। ये achar आप दाल, चावल, परांठा, पूड़ी या रोटी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ब्रेकफास्ट में आप परांठे के साथ इसे ले सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है achar. और इसका जो टेस्ट है ये चटनी की तरह भी लगता है। achar तो achar भी कह सकते हो और इसको आप चटनी भी कह सकते हो। देखो कितना अच्छा रंग आया है achar का, बहुत अच्छा आया। और ये achar जो है बनके तैयार हो चुका है। मैंने गैस बंद कर ली है। अब इसको ठंडा होने के लिए रखा है और जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको कांच के मर्तबान में डाल देंगे। आपको मेरी ये achar बनाने का तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और यह भी आ, बताना कि आप इस achar को किस तरह से बनाते हैं। Bye bye.